Hello students, good morning to all of you. Students, कल हमने Ram Lakshman Parshuram Samvaad में ये पढ़ा था कि जब श्री राम जी के द्वारा धनुष टूट जाता है तो परशुराम को जब ये समाचार मिलता है तो वहाँ पर आकर परशुराम जो है किस प्रकार से क्रोधित होते हैं और वो बोलते हैं कि जिसने भी ये धनुष तोड़ा है वो इस समाज से जो अलग हो जाए। तो ऐसे वचन सुनकर जब Lakshman जब ऐसे वचन सुनते हैं तो वो मुस्कुराते हैं और वो उसको और कटु वचन जो है वो बोलते हैं परशुराम को। तो आज हमने सेकंड पैराग्राफ पढ़ना है। इसमें बताया गया है कि लखन कहा हंसी हमने जाना, सुनहु देव सब धनुष समाना। जब जहाँ पर बताया गया है कि जब ये धनुष टूट जाता है तो Lakshman को जब परशुराम बोलते हैं कि ये धनुष कैसे टूट गया तो Lakshman क्या बोलते हैं, पर, लखन कहा हंसी हमरे जाना, सुनहु देव सब धनुष समाना। Lakshman ने कहा हंसी हमने जाना, हे मुनिवर हे देव सब धनुष समाना। हमने तो ये सब धनुष जो है हमारे लिए तो सब धनुष एक समान है। कहा हंसी हमने जाना, मतलब इसने हम, हमने जो है इनको समान ही समझा, सब धनुष को एक समान ही समझा है। का क्षति लाभू जून धनु तोरे, देखा राम नयन के भोरे। बोलता का क्षति, क्षति होता है हानि, लाभू लाभ, जून धनु तोड़ा। बोलता है कि इसमें क्या लाभ और क्या हानि, ध-, जो धनुष जो है हमने तोड़ा इसमें क्या लाभ और क्या हानि। देखा राम नयन के भोरे, नयन होता है नया, जो है राम के, अ, नयन के भोरे, राम ने इसको नया समझकर जो है छुआ था और ये हाथ लगाते ही जो है टूट गया। छुअत टूट रघुपति हूँ ना दोषु, छुअत होता है छूकते ही टूट, टूट गया। रघुपति हूँ ना दोषु, इसमें श्री राम जी का कोई दोष नहीं है। दोष होता है दोष। मुनि बिनु काज करिए कत रोसु, बोलता हे मुनिवर बिना काम के ही, काज होता है काम, बिना काम के ही करिए कत दोषु, क्यों जो है कत होता है क्यों जो है गुस्सा कर रहे हो, रोसु होता है गुस्सा क्रोध। हे मुनिवर आप बिना काम के ही इतना गुस्सा क्यों कर रहे हो, ये तो श्री राम जी के हाथ लगाते ही टूट गया, इसमें उनका कोई दोष नहीं है। बोले चिते परसू की ओरा, ये बातें सुनकर मुनिवर जो है चिते होता है देखने लगे, परसू अपने फरसे की ओर जो है वो देखने लगे। रे सट सुने ही स्वभाव ना मोरियो, और बोलने लगे हे मूर्ख, सुने ही सुना नहीं, स्वभाव, स्वभाव होता है स्वभाव, ना मोरो, मेरा स्वभाव तुमने सुना नहीं है।
बालकू बोली बदो नहीं तो ही, बोलता है कि हे बालक, तुझे बालक समझकर मैंने तेरा वध नहीं किया है। क्या बोलता है कि जब उसने बोला Lakshman ने कि ये तो इसमें श्री राम जी का कोई दोष नहीं है, उनके तो हाथ लगाते ही ये जो है टूट गया था, तो वो बोलते कि बिना मतलब के आप इतना गुस्सा क्यों कर रहे हो। तो परशुराम जो है अपने फरसे की ओर देखते हैं कि बोलते हैं कि मूर्ख बालक, तुमने मेरे स्वभाव के बारे में जाना नहीं है, तुम मेरे स्वभाव के बारे में जानते नहीं हो। बालकू बोली बदो नहीं तो ही, कि बालक समझकर मैंने तुम्हारा वध नहीं किया है। केवल मुनि जड़ जान ही मोही, तुम तो केवल मुझे मूर्ख मुनि ही समझ रहे हो। जड़ होता है मूर्ख, मूर्ख मुनि ही समझ रहे हो। बाल ब्रह्मचारी अति को ही, विश्व विदित विदित क्षत्रिय कुल द्रोही। बोलता बाल ब्रह्मचारी अति को ही, बोलता कि मैं बचपन से ही बाल ब्रह्मचारी हूँ। विश्व विदित क्षत्रिय कुल द्रोही, और मैं जो क्षत्रिय कुल का द्रोही हूँ। विश्व विश्व विदित होता है, पूरा संसार जानता है कि मैं क्षत्रिय कुल का द्रोही हूँ। भुजबल भूमि भूप बिन की नहीं, भुजबल भुजाओं के बल से, मैंने अपनी भुजाओं के बल से जो भूमि जो है भूप राजाओं से कितनी बार छीन ली है। विपुल वार महिदेवना दिन ही, विपुल होता है अनेक, अनेक बार मैंने महिदेवना होता है ब्राह्मण, ब्राह्मणों को दान दे दी है, दिन ही होता है दान दे दी है, दे दी है। सहस्रबाहु भुज छेद निहारा, और सहस्रबाहु को मैंने अपनी भुजाओं के बल से उनकी भुजाओं को काट दिया है। अर्थात सहस्रबाहु राजा का वध जो था परशुराम ने किया था। तो बोलता परसु बिलोकी महिप कुमारा, महिप कुमार होता है, कुमारा होता है राजकुमार, हे राजकुमार तुम मेरे परसु के बारे में जानते नहीं हो। मातु पित ही जनि सोच बस करसी महिष किशोर, महिष किशोर मतलब जहाँ हे राजकुमार माता पिता को सोच में चिंता में क्यों डाल रहे हो। इतना मतलब बोल रहा है कि तुम इतनी बातें कर रहे हो तो अपने माता पिता को चिंता में क्यों डाल रहे हो। गर्भन के अर्भक दलन परसु मोर अति घोर, बोलता है कि मेरा फरसा जो है इतना भयानक है कि गर्भ में ही, गर्भन होता है गर्भ में ही अर्वक होता है बच्चे, दलन जो है नष्ट कर दिए हैं। मेरा फरसा जो है वो इतना कठोर है कि गर्भ में ही बच्चों को नष्ट कर दिया है। परसु मोर अति घोर, घोर होता है भयानक, मेरा जो फरसा है वो बहुत ही भयानक है, तुम इसके बारे में नहीं जानते हो। अर्थात इसमें परशुराम Lakshman को बोल रहा है कि तुम मेरे फरसे के बारे में नहीं जानते हो, तुम अपने माता पिता को चिंता में क्यों डाल रहे हो? तुम नहीं जानते कि मेरे फरसे से कितने जो है राजाओं को मैंने भूमि से छीन कर दी है, उनसे भूमि जो है छीन ली है और कई बार मैंने जो है ब्राह्मणों को जो भूमि जो है वो दान कर दी है और सहस्त्रबाहु राजा को मैंने उसकी भुजाओं को काट दिया, उसका वध कर दिया है। आप मेरे फरसे के बारे में नहीं जानते हो। तो बच्चों, आज हमने सेकंड पैराग्राफ के बारे में पढ़ा है। आपने इसके बारे में जो भी मैंने पढ़ाया है इसको ध्यान से पढ़ना है। कल हम थर्ड पैराग्राफ इसका पढ़ेंगे।